HELLO STUDENTS, कैसे हैं आप लोग? Welcome to GAJANAND ACADEMY's YouTube channel. Myself Randeep Singh and I am your maths teacher. और हम क्या पढ़ रहे हैं? हम पढ़ रहे हैं exercise 1.4 class 11 mathematics chapter number 1 में। आज हम बात करेंगे क्वेश्चन नंबर 8 की। क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर 8? चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर 8 में बता रहा है which pair of the following sets are disjoint. तो सबसे पहले इसका मतलब समझ लेते हैं कि डिसजॉइंट है क्या, ताकि और इजी रहेगा हमें। डिसजॉइंट का मतलब होता है, हमने जो बेसिक लेक्चर पढ़ा था उसमें डिस्कस किया था, अगर एक सेट ए है, एक सेट बी है और इन दोनों में कुछ भी कॉमन, मतलब इन दोनों का इन दोनों का जो इंटरसेक्शन होगा वो क्या है, नल सेट है, यानी इनमें कोई कॉमन नहीं है, नो कॉमन, है ना, नो कॉमन, यानी कि इन शॉर्ट ये नल सेट है। ठीक है, अगर ये नल सेट है तो उस कंडीशन में हम इसे क्या कहेंगे, डिसजॉइंट सेट कहेंगे। उस कंडीशन में इसे क्या कहेंगे हम, डिसजॉइंट सेट कहेंगे। क्लियर है आप? तो चलिए देखते हैं इसमें कौन सा ऐसा, अ, पेयर है जिसके अंदर नल सेट आ रहा है। ठीक है, नल सेट नहीं है तो वो डिसजॉइंट भी नहीं है। तो इसको हम यहाँ से रफ कर देते हैं वापस, समझ में आ ही गया है आपको। Okay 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 okay, चलिए चलिए चलिए, ठीक है। तो अब शुरू करते हैं फर्स्ट से। एक पेयर दे दिया आपको 1 2 3 4, ठीक है, और दूसरा जो पेयर दिया है आपको वो दिया है x is a natural number and इसकी लिमिट दे दी है, तो नेचुरल नंबर हम मान लेते हैं 4 है, 5 है और 6 है, लिमिट दे दिया आपको। इन दोनों का सबसे पहले हम क्या निकाल लेते हैं, इंटरसेक्शन निकाल लेते हैं। ठीक है, नीचे लाइन हटा देते हैं। इन दोनों का इंटरसेक्शन क्या निकल के आएगा, इन दोनों का इंटरसेक्शन निकल के आएगा 4। तो यहाँ नल सेट तो है ही नहीं है। So there is one element 4, so it is not null set, hence it is not disjoint set. आप ये हर क्वेश्चन के नीचे इस तरीके से जो है डिस्क्राइब कर सकते हैं। ठीक है, चलते हैं अपन सेकंड की ओर। A E I O U and this one. ठीक है, देख लेते हैं क्या है A E I O and U. इसका इंटरसेक्शन निकालना है अपन को सी डी ई और एफ के साथ। क्या कॉमन है दिख रहा है आपको होगा आपको, ई जो है इसका इंटरसेक्शन है, तो ये भी नल सेट नहीं है, तो it is not क्या हो गया इस माउस को, it is not disjoint set. चलिए आगे बढ़ते हैं, हम एट्थ के थर्ड की ओर बढ़ जाते हैं। ओके, थर्ड में क्या कह रहा है आपको, x is an even integer. Okay, even integer, integer तो आपको पता है पॉजिटिव नेगेटिव वाले, अब इसमें इवन वाले लेने हैं आपको। इवन वाले कौन से हो गए आपके पास, टू हो गया है, फोर हो गया है, सिक्स हो गया है, लाइक डेट। और यहाँ हम इंटरसेक्शन निकाल रहे हैं, किसके साथ निकाल रहे हैं इसका, ऑड इंटीजर के साथ। ऑड इंटीजर कौन सा होता है, वन हो गया, थ्री हो गया, फाइव हो गया, सेवन हो गया एंड ऑल। अब आप यहाँ गौर करेंगे इन दोनों में कुछ भी जो है कॉमन नहीं है, इसका मतलब ये वाले सेट और इस वाले सेट का जो इंटरसेक्शन होगा वो क्या आएगा, नल सेट आ जाएगा। नल सेट आते ही क्या हो जाएगा ये, इट इज, हम्म, क्या हो गया इसको, डिसजॉइंट। तो जो थर्ड केस है आपके पास ये एक डिसजॉइंट सेट है, ठीक है, आ गया समझ में। तो ये आपका क्वेश्चन नंबर एट एंड हो गया। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, थैंक यू, बाय बाय।